नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे YouTube channel Vinay study can में स्वागत है। साथियों, आज की इस वीडियो में हम शिक्षक भर्ती के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न लेकर आए हैं। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, पास में लगे बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाले जितने भी वीडियो हैं उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। साथियों, वीडियो को लाइक करने के लिए थंब का निशान को आप प्रेस कर दीजिएगा। 6 है वो 7 हो जाएगा। इसी क्रम में लाइक की संख्या धीरे धीरे बढ़ती जाएगी। वीडियो के लिंक को अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, उत्तर गुप्त युग में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हो गया था वह कौन सा है? Option A Kanchi, option B Takshashila, option C Nalanda, option D Vallabhi. उत्तर गुप्त युग में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हो गया था वह विश्वविद्यालय नालंदा है। जहाँ लोगों का मिलन हो कहलाता है ग्रामीण, संगम, सम्मेलन, इनमें से कोई नहीं। जहाँ लोगों का मिलन होता है उसे संगम कहा जाता है। इनमें से चोर का पर्यायवाची कौन है? शशि, मोशक, धनद, बेसर। चोर का पर्यायवाची मोशक है। कान कतरना मुहावरे का अर्थ बताइए। बहुत चालाक होना, सोच विचार में पड़ना, बहुत आदर करना, बहुत तेज दौड़ना। कान कतरना का अर्थ होता है बहुत चालाक होना। अपना किया पाना मुहावरे का अर्थ बताइए। परेशान करना, अन्याय करना, कर्म का फल भोगना, शर्मिंदा होना। अपना किया पाना का अर्थ होता है कर्म का फल भोगना। स्वार्थी होना इस मुहावरे का अर्थ बताइए। आसन डोलना, आँच न आने देना, अपनी खिचड़ी अलग पकाना, आसमान टूट पड़ना। स्वार्थी होना का अर्थ होता है अपनी खिचड़ी अलग पकाना। मक्खियाँ मारना मुहावरे का अर्थ बताइए। लाभ के बदले हानि, साहसिक कार्य, इंतजार करना, बेकार बैठे रहना। मक्खियाँ मारने का अर्थ होता है बेकार बैठे रहना। दूध का दूध पानी का पानी लोकोक्तियाँ का अर्थ बताइए। कपटपूर्ण आचरण, सही निर्णय, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। दूध का दूध पानी का पानी, इसका मतलब होता है सही निर्णय।
आत्मा का विपरीतार्थ शब्द बताइए। विपरीतार्थ का मतलब होता है उल्टा या विलोम। अब चलिए देखते हैं ऑप्शन में अनादर, अनात्मा, अमीर, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है अनात्मा, ऑप्शन बी। तरुण का विपरीतार्थक शब्द बताइए। तरुण मतलब होता है नवीन, छोटा, और वृद्ध का अर्थ होता है बूढ़ा या बड़ा। तो ऑप्शन ए सही होगा। इनमें से कौन सी विपरीतार्थक शब्द पतझड़ का अर्थ है? शीतल, सर्दी, विस्तार, वसंत। पतझड़ का मतलब होता है पौधों द्वारा पत्तियों को झड़ा देना। वसंत का अर्थ होता है पौधों में पत्तियां लगना। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी। इनमें से कौन सी युग्म शब्द सही है? तरंग, घोड़ा, उपकार, भलाई, अंश, हिस्सा, कुल, किनारा। तो इसमें सही युग्म उपकार, भलाई। उपकार का अर्थ होता है भलाई करना, तो ऑप्शन बी सही होगा। Thank you दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो का लिंक अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।